Hey guys welcome back to my YouTube channel. तो आज हम apotheosis सीरीज को फिर से कंटिन्यू करने जा रहे हैं। तो जैसे कि हमने प्रीवियस एपिसोड में देखा था, luozheng बोलता चार लोग मेरे को रास्ता दिखाओ और ऐसे बेमतलब की ट्रिक्स मत दिखाना, ठीक है, मतलब उल्लू मत बनाना मेरे को। माउस तो एपिसोड नंबर 526 की स्टार्टिंग होती है। माउस बोलता है कि नहीं मैं ऐसा नहीं करूंगा, सीधे जाओ, आगे सीढ़ियां हैं। फिर कुछ टाइम के बाद हमें सीन दिखाया जाता है वो सीढ़ियों पे चले होते हैं। luozheng बोलता है अभी भी नहीं पहुंचे हम, इन सीढ़ियों के ऊपर है क्या? माउस बोलता है कि तुम्हें पता लग जाएगा जब तुम लास्ट तक पहुंचोगे। luozheng फिर पहुंच जाता है और बोलता है ये क्या है? नंबर बोलता है कि मेमोरी फ्लेम्स हैं। रीइंकार्नेशन की पहली कंडीशन यही होती है कि तुम्हें एक मेमोरी फ्लेम मिले। जो स्टोन माउस है वो एक्चुअल में मैनेजर है यहाँ का, जो भी रीइंकार्नेट होना चाहता है उसे एक मेमोरी फ्लेम फाइंड करनी पड़ती है। luozheng बोलता है एक मेमोरी फ्लेम साउल के इक्विवेलेंट में होती है। नंबर बोलता है नहीं, तुम्हारी जो साउल है वो सिर्फ एक मेमोरी का कैरियर है, मतलब मेमोरीज को कैरी करके रखता है। एक मेमोरी फ्लेम एक तरह से प्रूफ होता है लिविंग बीइंग का, जो कि किसी इंसान की पूरी जिंदगी को रिकॉर्ड करके रखता है। luozheng बोलता है अच्छा ऐसी बात है, ये किसी की मेमोरीज है, मैं इमोशंस भी फील कर सकता हूँ। वो एक फ्लेम को टच कर रहा होता है। luozheng सोच रहा होता है कि थाउजेंड ईयर से कम टाइम में एक और सब सेंट आ जाएगा नाइन लीग लैंड में। वेल पता नहीं किसकी मेमोरीज पढ़ रहा होता है। तो ये माउस कुछ करता है, काफी ज्यादा मेमोरी फ्लेम्स आ रही होती है luozheng की तरफ। नंबर बोलता है luozheng ध्यान से, वो सारी फ्लेम्स luozheng के अंदर घुस रही होती हैं। luozheng दर्द में होता है, बोलते है काफी ज्यादा मेमोरीज मेरे सर के अंदर घुस रही हैं, ऐसा लग रहा है कि मेरा सर फटने वाला है। तो माउस उसके हाथ से भाग जाता है और भाग ही रहा होता है। नंबर बोलता है कि मेरे को तुम्हारी बॉडी के ऊपर एक और बार कंट्रोल करना पड़ेगा। वो कर लेता है कंट्रोल, बोलता है कि अब ठीक होगा luozheng, जाग जाओ, क्या तुम ठीक हो? luozheng बोलता है मैं ठीक हूँ। वो कुछ ज्यादा क्लोज था। luozheng अपना अटैक कर देता है आगे की तरफ। नंबर बोलता है इसके पास सिर्फ लो रैंक ट्रू गॉड की पावर है, तो इतना भी ज्यादा दूर नहीं भागा होगा। luozheng का अटैक नीचे रुक जाता है, एक एक्सप्लोजन होती है। luozheng बोलता है ये क्या चीज है? यहाँ पे एक्चुअली में एक और होल है और काफी ज्यादा अल्टर है। ये डिजाइन तो देखा देखा लग रहा है। आगे वेल एक बहुत बड़ी चियू की स्टैचू होती है। वेल असुरा बॉडी कब मिलेगा ये अपने ग्रैंडफादर से? I am very excited. luozheng बोलते कि मैं स्टैचू की तरफ बाद में देख लूंगा, पहले एक और काम है मेरे को। वो जल्दी से मूव करता है थंडर विंग्स को क्रिएट करके और माउस के पास पहुंच जाता है। वो अपनी थंडर को यूज करता है और माउस के ऊपर अटैक कर देता है। वो माउस ऐसे पड़ा हुआ होता है और बोलता है कि नहीं मेरे को मत मारो। luozheng बोलता है मैं जरा भी इंटरेस्टेड नहीं हूँ तो मारने के लिए। बात यह है कि एक्चुअल में तुम मेरे को मारना चाहते हो। माउस बोलता है कि मैं एक्चुअल में सिर्फ मास्टर के ऑर्डर्स को फॉलो कर रहा हूँ। वो पूरे रीइंकार्नेशन लैंड को कंट्रोल में करना चाहते हैं, कोई भी अलाउड नहीं है इस लैंड को टच करने के लिए। luozheng बोलता है तुम्हारा मास्टर, तुम यू इन लुओ की बात कर रहे हो? माउस बोलता हाँ मेरे मास्टर वापस आ जाएंगे जल्दी, फिर मैं तुम्हारी मेमोरी फ्लेम को एरेज कर दूंगा, फिर तुम कभी भी रीइंकार्नेट नहीं हो सकते हो। luozheng बोलता है अगर मैं कंट्रोल कर लूं पूरे रीइंकार्नेशन लैंड को तो क्या होगा? माउस बोलता है कि तुम रीइंकार्नेशन लैंड सिर्फ नाइन ली रेस के लिए बनाया गया था उनको रीइंकार्नेट करने के लिए। अगर तुम इस प्लेस को कंट्रोल करना चाहते हो तो तुम्हारे अंदर नाइन ली रेस का ब्लड होना चाहिए। मेरे मास्टर भी क्वालिफाइड नहीं है, तुम्हारी तो बात ही क्या करे। नंबर बोलता है ये तो ऑलमोस्ट सेम है जैसे मैंने गेस किया था। गॉड डोमेन को चियू ने क्रिएट किया है तो नेचुरली वो इस प्लेस को अपने लोगों की रीइंकार्नेशन के लिए यूज करना चाहता था। कुछ गलत हो गया होगा और ये स्टोन माउस यू इन लो के हाथ में पड़ गया। luozheng सोच रहा होता है तो नाइनली रेस को सर्व करने के अलावा इस माउस ने यू लोगों को अपना मास्टर बना लिया है और उसे लॉयली फॉलो कर रहा है। लुजंग बोलते हैं दो अल्टर्स क्यों खाली हैं? चूहा बोलता है कि जो जेड स्केल बटरफ्लाई और फ्लेम ब्लड वल्चर है उनके स्टैचूज होने थे इन दो अल्टर पे, उनका भी सेम ही मिशन था मेरी तरह, पर वो भी कभी रीइंकार्नेट नहीं हुए इन सालों में। अच्छा मतलब चूहे की तरह ही वो दो मतलब जानवर थे। लुजंग सोच रहा होता है मैंने फ्लेम ब्लड वल्चर के बारे में पढ़ा था, ये मैंने उसमें पढ़ा था जो हान क्लैन की एंशिएंट बुक्स थी, पर मैंने जेड स्केल बटरफ्लाई के बारे में तो सुना ही नहीं। शायद ये गॉड डोमेन में अभी डिस्कवर ना ही हुए हों कहीं पे, उनकी जो बॉडीज हों वैसा कुछ। फिर वो पहुंच जाता है स्टैचू के पास और बोलता है कि क्या मेरे को इस डोर से एंट्री लेने पड़ेगी रिइंकार्नेशन लैंड को कंट्रोल करने के लिए? माउस बोलता है हाँ तुम सही बोल रहे हो, तुम्हें इस डोर से एंटर होना पड़ेगा पहले। लुजंग बोलता है अगर ऐसी बात तो पहले रेस्ट करो। माउस बोलता है रेस्ट। लुजंग उसे फिंगर से फिर से झटका देता है और वो बेहोश हो जाता है। लुजंग उसे फिर अपनी रिंग में डाल लेता है और जल्दी से गेट की तरफ मूव करता है। लुजंग बोलता है ये डोर तो कुछ ज्यादा ही बड़ा है। लुजंग पुश करने की कोशिश करता है, वो जो स्टैचू होता है वो ग्लो होता है पर दरवाजा ओपन नहीं होता। लुजंग बोलता है मैं पुश नहीं कर पा रहा हूँ, ये डोर इतना हैवी कैसे है? नंबर बोलता है मेरा गैस सही है। चियू की आईज जो है इस अल्टर में, मतलब ये स्टैचू में, उसमें लिमिट स्टोन होगा जो तुम्हारी मैक्सिमम पावर को डिटेक्ट कर सकता है। जो पर्पस है इस जाइंट डोर का वो ये नहीं है कि तुम्हें ब्लॉक करना है, पर ये इसलिए बनाया गया है ताकि ये तुम्हारी मैक्सिमम पावर को ऑब्जर्व कर पाए। लुजंग बोलता है ऐसी बात है, ऐसी कुछ चीज़ें भी है कि मदर वर्ल्ड में जो बहुत ज़्यादा मुश्किल है इमेजिन करने के लिए, है ना। वो फिर बड़ा हो जाता है और बोलता है ठीक है मैं अपनी पूरी स्ट्रेंथ को यूज़ करता हूँ। वो डिसोलेट गॉड पावर को भी यूज़ करता है और पुश करने की कोशिश करता है। जो सीयू की आईज है वो दोबारा ग्लो होती हैं और दरवाज़ा ओपन हो जाता है। नंबर बोलता है कि तुमने कर दिखाया। लूजंग फिर एंटर कर रहा होता है, वहाँ पे स्टैचूज होते हैं काफ़ी ज़्यादा। लूजंग बोलते हैं तो नाइन स्टैचूज हैं, पहला स्टैचू चियू का था, अब ये आठ स्टैचू हैं और क्या ये नाइन ट्राइब्स के लीडर हैं क्या नाइन ली रेस में? नंबर बोलता हाँ, ये जो इंसान है जिसकी शक्ल बुल की तरह है इसे लीजू बोला जाता था। जो बुल हेड है वो उसकी ओरिजिनल अपीयरेंस नहीं है, पर ये मास्क डाल के रखता था। ये इंसान को ज्यादा पावरफुल था और रेकलेस भी था एक तरह से। ये किसी की बात नहीं सुनता था, सिर्फ चियू की बात सुनता था। और जो ये दूसरा इंसान है ईगल की तरह दिखने वाला, इसका नाम ली लू है और ऐसे बाकी हैं ली वेन, ली गोंग, ली वू, ली पो, ली फू, ली बी। लुजंग बोलता तुम सभी को कैसे जानते हो? नंबर बोलता है वेल मेरे मास्टर कुछ ज्यादा ऑब्जर्वेंट थे मदर वर्ल्ड में, क्योंकि नाइन ली रेस कुछ ज्यादा फेमस थी। मैं कैसे नहीं जानता हूँ इनको, मतलब कैसे नहीं जान सकता हूँ। तुम एक चियू के डिसेंडेंट हो, तुम्हें कैसे कुछ पता नहीं है। तो फिर पूरा एरिया शेक करने लग पड़ता है। लुजंग बोलता क्या हुआ? तभी एक सोल टाइप फॉर्म हो जाती है और बोलती है कि मैं रिइंकार्नेशन हॉल की सोल हूँ। जो भी रिइंकार्नेशन हॉल में एंटर करता है उन्हें एक सीक्रेट डिवाइन एबिलिटी को चूज करना पड़ता है जाने से पहले। लुजंग बोलता है होल सोल। नंबर बोलता है होल सोल एक सोल है एक तरह की, ये कम्प्लीटली डिफरेंट है मेरे से। अगर इतने सा टाइम से यहाँ पे है तो एक कुछ बेवकूफ है। लुजंग बोलता है कि कैसी सीक्रेट एबिलिटीज? वो सोल बोलती है कि इन स्टैचूज के ऊपर स्पेयर हैं, वो डिवाइन एबिलिटीज हैं, इन्हें तुम एक ही बार में यूज कर सकते हो और क्रिटिकल मोमेंट्स में ये ट्रिगर होती हैं। लुजंग एक स्टैचू की तरफ देखता है और बोलता है कि स्टैचू के ऊपर स्फीयर क्यों नहीं है, क्या किसी ने चूज कर ली है ये? वो सोल बोलती है हाँ, लीफू की जो डिवाइन एबिलिटी है वो उस पर्सन ने चूज किया जिसका नाम यू इन लुओ था। लूजिंग बोलता है मेरे पास वैसे मेरे को चाहिए तो नहीं कोई भी पावर्स अपनी लाइफ को सेव करने के लिए, पर मैं सिर्फ कंट्रोल करना चाहता हूँ रीइंकार्नेशन लैंड को। वो साल चुप हो जाती है और लूजिंग को एक जगह पे टेलीपोर्ट कर देती है। वहाँ पे आगे एक नाइफ होता है और एक प्लेट टाइप होती है। वो साल होती है वो बोलती है कि जो रीइंकार्नेशन होल है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेस है गॉड डोमेन का। जो पर्सन होगा इंचार्ज वो नाइनली रेस का होना चाहिए और उसकी ब्लड लाइन भी। अगर तुम ट्राई करना चाहते हो तो तुम्हें ब्लड लाइन टेस्ट कराना पड़ेगा। लूजिंग सोच रहा था जो मेरी ब्लड लाइन है वो अभी मिक्सड है क्योस एंशिएंट गॉड की ब्लड लाइन के साथ, मुझे पता नहीं कि अभी भी ये कंसिडर कर सकते हैं प्योर है कि नहीं। लूजिंग अपना ब्लड को डालता है उसमें और वो गायब हो जाता है। साल बोलती है कि तुम हाँ मेंबर हो नाइनली रेस के, तो तुम्हारा ब्लड कंटेमिनेट हो गया है, अगर तुम इस टेस्ट को पास कर लोगे तो तुम क्वालिफाइड होगे रीइंकार्नेशन होल को कंट्रोल करने के लिए, पर तुम रीइंकार्नेशन साउल टूल को यूज नहीं कर सकते हो। लूजिंग हैरान हो जाता है, बोलते हैं रीइंकार्नेशन साउल टूल वो किस लिए यूज होता है? साउल बोलती है जो रीइंकार्नेशन साउल टूल है वो मेमोरी फ्लेम्स को जगा सकती है जितने भी बींग्स हैं उनकी और उनकी हर एक लाइफ की। नंबर बोलता है अच्छा आप समझा मैं, जब कोई वर्ल्ड को क्रिएट करता है दो तरह के रीइंकार्नेशन रूल्स होते हैं। तब पहला होता है वन टाइम रीइंकार्नेशन रूल। उस रूल के अंदर तुम सिर्फ अपने पहले वाली प्रीवियस लाइफ की मेमोरीज को पा सकते हो। हर एक लिविंग बीइंग के पास सिर्फ एक ही चांस होता है रीइंकार्नेशन का। अगर ये चांस यूज हो जाता है तो मेमोरी फ्लेम फिर कंप्लीटली गायब हो जाती है, खत्म हो जाती है। पर जो गॉड डोमेन है वो सेकंड रूल ऑफ रीइंकार्नेशन को यूज करता है। लूजिंग बोलता है सेकंड रूल। नंबर बोलता है कि इस रूल के अंदर एंडलेस रीइंकार्नेशन होती हैं और मेमोरी फ्लेम्स हर बार पैदा होती हैं किसी के मरने के बाद। कोई भी इंसान अपनी मेमोरी फ्लेम्स को पा सकता है अपनी प्रीवियस लाइफ्स की। तो अगर थ्योरी की बात करें, जिस इंसान के पास एंडलेस रीइंकार्नेशन है वो कभी मरेगा ही नहीं। अच्छा गॉड डोमेन में मतलब नॉर्मल से इंसान बात है कि कोई मरता नहीं है। लूजिंग बोलता तुम्हारा कहने का क्या मतलब है कि जो भी मरे हुए लोग हैं गॉड डोमेन में वो अपनी मेमोरी फ्लेम्स को पा सकते हैं, तो इसका मतलब नाइनली रेस भी कोई एक्सेप्शन नहीं है, वो बच सकती है, दोबारा अलाइव हो सकती है। नंबर बोलता है कि अगर मैं थियोरेटिकली बोलूँ तो हाँ, पर जो की है वो मेरे को लगता है रीइंकार्नेशन साउल टूल है और तुम तुम्हारी ब्लड लाइन इम्प्योर हो गई है, तुम साउल वेपन को कंट्रोल नहीं कर सकते हो। लूजिंग बोलते पर मेरी मदर जो है उनके पास प्योर ब्लड लाइन है, अगर मैं टूल उनको दूंगा तो शायद वो रिवाइव कर सकती है नाइनली रेस को। वेल तबाही मचने वाली है गाइस इस हिसाब से। तो लूजिंग सोच रहा होता है कि किस तरह का रीइंकार्नेशन रूल है मदर वर्ल्ड में जो कि मदर वर्ल्ड फॉलो करती है। नंबर बोलता है कि जो रूल है मदर वर्ल्ड में वो सेम ही है क्यूज की तरह, अगर किसी इंसान की सोल डिस्ट्रॉय हो जाएगी तो उनकी मेमोरीज भी खत्म हो जाएंगी, कोई भी रीइंकार्नेट नहीं कर पाएगा अगर वो मर जाएगा तो वो कंप्लीटली खत्म ही हो जाएगा। वो जो सोल होती है वो बोलती है यंग मैन तुम पार्टिसिपेट करना चाहते हो टेस्ट में? लूजिंग बोलता है हाँ ऑफ कोर्स करना चाहता हूँ। वो सोल बोलती है तो मेरे साथ आओ, मेरे को फॉलो करो, इस दरवाजे के पीछे है टेस्ट, अंदर चल जाओ यंग मैन। एक बात मैं तुम्हें बता देता हूँ, ये टेस्ट कुछ ज़्यादा गंदा है, तुम मर भी सकते हो, पर जो रूल्स है मैं तुम्हें एक चांस दे दूंगा रीइंकार्नेट करने के लिए। लूजिंग बोलता शुक्रिया रिमाइंड करने के लिए, मैं समझता हूँ। लूजिंग जैसे डोर से एंटर होता है तभी उसे एक आवाज सुनाई देती है। वो बोलती है कि मैं चाहता था कि मैं अपनी सोल का एक हिस्सा गॉड डोमेन में छोड़ दूं अपने डिसेंडेंट्स को प्रोटेक्ट करने के लिए इंपॉर्टेंट टाइम में, पर जो एम्परर होंगे वो कुछ ज्यादा स्किल्ड है सोल्स को ट्रेस करने के लिए, तो इतना ज़्यादा आसान नहीं था उससे बचना, वो मेरे को आसानी से ही लोकेट कर लेता गॉड डोमेन में मेरे सोल के जरिए, तो मेरे को इस आइडिया को गिव अप करना पड़ा। लूजिंग सोच रहा था ये वॉइस किसकी है? वेल शायद चियू की है। तब लूजिंग एक जगह पे पहुंचता है, वहां पे एक ब्रांच पे एक क्रो बैठा होता है। वो बोलता है इस टेस्ट में मैं अपने आप को मैजिकल क्रो की तरह रिप्रेजेंट करूंगा। तो तुम्हें चांस मिल गया जानने के लिए कि मैजिकल क्रो मैं हूँ। वो बोलता है अगर तुम नाइन ली के मेंबर हो, नाइन ली रेस के, तो तुम्हें मेरे सामने झुकना चाहिए और रिस्पेक्ट शो करनी चाहिए। luozheng बोलता है कि अगर मैं मेंबर हूँ इंपीरियल ग्रेट ब्लड लाइन का फिर भी फिर भी मेरे को झुकना पड़ेगा। क्रो बोलता है क्या इंपीरियल ग्रेट ब्लड लाइन? तुम्हारे पास तो सच्ची इंपीरियल ग्रेट ब्लड लाइन है। क्या नाइन ली रेस की इतनी ज्यादा बुरी किस्मत हो गई है? क्या सच्ची मुझे बहुत ज्यादा नेसेसरी हो गया कि रॉयल फैमिली को खुद पर्सनली रीइंकार्नेशन को कंट्रोल करना पड़ रहा है? तुमने काफी ज्यादा टाइम लगा दिया यहाँ पे आने के लिए। वो आगे एक्चुअली में चल क्या रहा है? तो गाइस एपिसोड नंबर 526 इतना था। अगर आपको वीडियो पसंद तो लाइक करनी, फिर लाइक कर दो, शेयर कर दो, साथ कमेंट करके बता अगर आपको वीडियो कैसी लगी, सब्सक्राइब कर दो। बाय।